तो आलीकुम नाज़ीन आए आज मैं आपको टिंडे गोश बनाने की रेस्पी देती हूँ सिम्पल है बहुत आम रेसिपी उसकी तरह जैसे मेरी पहले वीडियो में आपको बताया है मैं ने पहले आपको आलु गोश बनाना सिखाया है और उसके साथ और भी बहुत सी असी चीजे इसले बता रही है। यहां लिए एक किलो के करीम आ पर चील के तो। नहीं आपको अगरे में अभड़ा शोरबे वाले रखे हैं तो लेम एक किलो के करीम अच्छी तरह प्रफ शैवार माइने लेजेज कारें एक प्याज है और ज्यादा शोर्बे वाली चीजों में प्याज मात आट किया करें क्योंके उसके डावने से जो शोर्बे का जाइका है वो बहुत ही स्वीट मीठ हाता है यहां पर यह मेरे पास लसन है यह अधरक है एक पीस मैंने लिया है आप देख लीजेगा जितना जितन अगर आप बस पून पर जाती है तो फिर आप तक्रीपन टू टेबल स्पून जिंजर टू टेबल स्पून जो है यह गार्लिक ले लिजेगा एक टमाटर लेना है आपने यह बड़ा सा है छोटा नहीं है गार्णिश के लिए मैं यूज करूंगी यह देखिए गोडियंड मसालों में डालूगी नमक, हल्दी, लाल मिर्च, जीरा पाउडर और सुखा धनिया कितना डालूगी मैं आपको यह साथ साल बताऊंगी पानी में एड करूंगी प्रेशर में मैं हमेशा बनाती हूं प्रेशर कुकर में तो आपके पास जो भी है वह अपने हिसाब से पानी ठेक कञा डाऊ-लूप, आपके कौश्टक को कला लीका та तो अब मैं जाती हूं स्यूंदे पैंशर कुकर लिया है अब मैं पानी करना थेस, यह बनी हम आपके पानी ट्यक्यें कर दी है तो साथी मैं पानी एड करूंगी इस करूंगी, दा लू जालाूद न senin प्रश्च करने के बाद दालेंगे लाल मिर्च में अगर आप ज्यादा पसंद करती है आप ज्यादा डाल सकती है और सुखा धनिया वह भी मैं इसके अंदर वन टी स्पून डालोंगे हल्दी जो है हाफ टी स्पून से थोड़ी सी कम सॉल्ट वन टी स्पून नमक यह देखिए ठीक है अब इन चीजों को मैं मिक्स करके तो प्रेशर दे दूंगी और तकरीबन पांच मिनट के लिए यह गोश्ट जो है वह अच्छे तरीके से गल जाएगा जीरा पाउडर भी आपने इसके अंदर वन टी स्पून एड करना है क मसाला भी तकरीबन इसका बिल्कुल गल चुका है तो इस सूरत में हम इसके अंदर यह तब यह तामाटर और जिंजर जो मैंने क्रेश करके यह रखा था यह मैं आप इसके अंदर डाल दूंगी वापिस थिर मैं साथ ही इसको थोड़ा सा डाल के तो इसका जो पानी है और जाएंगे आंदर जाएंगे और तकरीबन इसके अंदर जो है आप फिक, टेबल स्पून भर भर के डालिएगा क्यूंकि ऑईए अपो होता है कर ना पहले भी आपको बताया था रेकिन इतना होना चाहिए इसके अंदर कि इसकी गुनाई जो है अच्छे तरीके से हो जाएं तो हम इसका पॉनी ड्राइघ करें जाला जाते हैं पानी ड्राइघ हो जाए तो अब हम इसके अंदर जोई जाए आप गोश्टी बुनाई कर लेंगे तो अब मैं इसके अंदर ये तीने जो मैंने काहड़ते थे वो मैं इसके अंदर शामिल करूँगी और तकरीपर 5-10 मिनट तक हम इसको भूनेंगे आपके मद अदर रीमा से 10-10 मिनट तक इसकी बुनाईशी ए अलगे बनाना चाहती है तो आप पानीी स्काहिए की पानी गाल ताके टिंडे कर दो के लोग हीट करने के बाद आप इसके अंदर कुरियंडर डाल दें यह राधनिया जो है यह डाल के तो आप ने इसको बिल्कुल हल्की आग पर रख दे ताके इसका ओई जब निकल आए तो फिर यह देखने में और खाने में मज़े का लगेगा तकरीबन को आपने ट्विंटी मिनट्स जो है बिल्कुल हीट पर कुरियंडर डाल के रखना है यह अच्छे तरीके से और भी निकल आया और इसकी शकल कितनी अच्छी लग रही है तो मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखाती हूं हमारे टिंडे गोश बहुत ही मज़े के रह तिय क्या का चुक्छी करें दिखाती हूं हना है यह वह जहर दो अtilगत वार्चे 6otype 6 word slick all mean